इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए लिया गया है और इसका सफलता पुर्वक प्रयोग भी किया जा चुका है लखनों के एक वैग्यानिक ने करिब 9 साल पहले एक एर इंजिन का आविशकार किया था जो अब एरो बाइक का रूप ले चुकी है और इस आविशकार के पीछे बढ़ रही ग्लोबल वार्मिंग के समस्या थी साथ ही आम आदमी के जेप पर भी कम खरचाएगा एरो बाइक को तयार करने वाले वैग्यानिक मानते है कि इस बाइक से इंधन की बचत तो होगी ही साथ ही ग्लोबल वार्मिंग के समस्या से भी बचा जा सकता है यूपी राजकिय निर्मान निगम में मुख्य महा प्रबंदक रहे भारत राज सिंग ने हवा से एनर्जी तयार करने वाले इस इंजन को तयार करने में एहम भूमिका अदा की है बियार सिंग इस समय एक इंजिनिरिंग कॉलेज में असोसियेट डाइरेक्टर है और उन्होंने कहा है कि उनका ये आविशकार जब सड़क पर आएगा तो प्रदूशन पर 50 फीसदी तक लगाम लगाई जा सकेगी आविशकार का मुख्य उद्देश गाडियों के पेट्रोल डीजल के इंजन को बदल कर उनमें हवा से चलने वाले इंजन को लगाने का है बाइक 5 रुपे के हवा से 40 किलोमेटर तक का सफर तय करेगी हवा से चलने के बाद भी बाइक के स्पीड पर कोई असर नहीं पड़ा एरो बाइक को 70 से 80 किलोमेटर गंटी की रफ्तार से आसानी से चलाया जा सकता है भारत राजसिन ने अपने इस आविशकार को मंजोरी के लिए सरकार के पास भेजा है इस खबर में अभी के लिए बस इतना है वीडियो को लाइक करे और अपने दोस्तों के साथ वाटसप पेस्बूक पर शेयर जरूर करे जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले बेल आइकन को दबाना ना भूले ताकि आपको मिल सके हमारे हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले धन्यवाद